शरंगेयो आमी अपनी आखों से फ्लाट करना बंद कर चल निकल जहां कैमरा देखता है वहां शरंगे शरंगे करना बैठ जाता है कोई लड़की तो भाद देती नहीं है इसे सिर्फ चार लाग की शॉपिंग की है कुछ दुकान में अच्छा है इमी मेरे पीछे जो भी आई थक थक करने लगा आठ बजगें भाबीजी छट पर है का एपिसोर्ड मिस हो जाएगा पान नहीं गुटका खा रहा हूं कुटी विमाल इस दो बेस्ट अंडर्ट पसंट सेल वाला कोई कपड़ा है क्या मेरे साइज की कपड़े मिलेंगे या नहीं मच्चों के स्ट्शन मे मिल जाएंगे इस तुकान वाले को तो फैशन के बारे में कुछ पता ही नहीं सारा ओल्ट फैशन माल रखा हुआ है अरे यह देख यह ले लूट लो रहे भाई लूट लो हमारे कपड़ों के पैसे कुकी देगा कंगाल हो जाएगा याज कोई तो देख लो मुझे कैसा हुई है यह पहन के जाओंगा और पैसे कमाओंगा बटवा खाली हो गया मेरा कंगाल हो गया मैं सिर्फ दसी तो परे खरीदूँगा जादा फिजूल खरची करने की मेरी आदत नहीं है यह जोले वाली जैकिट ज़रा पहन के देखता हूं कैसी लगती है मुझ पे वाव व जूट मत बोल लड़किया भी इतना शॉपिंग नहीं करती जितना की तुम लोग बस दो तिन दरजर और खरीदे लूँ फिर चलते हैं एक मम्मी के लिए दो चाचा के लिए एक बुआ के लिए यह तो अपने खानदान की शॉपिंग कर रहा है मैं इसके पैसे नहीं अगर तुझे सस्ते लगते हैं गदे अमीर बाब क्या तो मेरी जोले वाली जैकेट सबको कैसी लगी हां बॉल्दी बंध हो गई ना इन पुतलों से ज्यादा हैंसम तो मैं लग रहां इस जैकेट में धेर सारी जेवे हैं यह क्या बतवास पैली है बुढ़ा लग रहा है बस सफेद दाड़ी मुच लगा ले पूरा दादा जी लगेगा बुढ़ा लग रहा है बुढ़ा बुढ़ा बैंगी मैंने टोपी खरीदी थी पदा नी कौल लेके भाग गया तूने ची रहे है ना बता तू कोके कोके सुन काउंटर पे देख क्या हुआ बकवास दिखा मेरा बट्वा चोली हो गया जे मिनने तेरी टोपी चुरा लिए लड़ रहा है मैं तुझे गुच्ची की टोपी दिला दूंगा इससे भी महंगी वाली सारी सस्ती और ओल्ड पैशन चीजे रखी हुए यहां पर यह दुकान तो बर्बाद हो जाएगी भाईया हम बीटी कब बंदर लग रहा है कुछ दुकान में अच्छा है नहीं सिर्फ चार लाग की शापिंग की है आइम वर्ल्ड वाइड हैंसम जिन चुवा लग रहा है मुझे बंदर बोला था ना जल गया मेरा हैंसम फेस देखके जल कुकड़ा कहीं का जेखे यह यह गुच्ची का जू आए हमें पुलिस वली से आ गई तो पिटाई हो जाएगी अरे इसनी बड़ी अलमारी कहां से आ गई पड़ास उने घर में जाकना बंद कर वाना जखके मार के निकाल देंगे जबन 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 आ रहा हूं मेरे नाम के माला क्यों चप रहा है पेरे साइज का बेड बिल ग बाइ इधर लो भाई इंठाड लग रही है मुझे पहले मैं जाता हूं जाओं बाइबाइ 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 भेजने की जल्दी लगी पर इसका कमरा लू मैं ओ यह वाला तो छोटा है मेने लाइक नहीं है चलो मेरे पीचे जो भी आईगा गोली मार दूँगा पी चोरो की तरह दीरे दीरे जाता हूं दीने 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 इधर नहीं इधर सब बेबकुफ बन जाएंगे बूत यहो भी बस कर अरे कहां भाग रहे पैड़ जहीं पर मुझे सोफर पे नहीं सोना है मामें तुम सब कर खरीदे इसलिए मुझे कुछ तो स्पेशल इतनी भी पेश्टी मत कर मेरी शरम आरी है मुझे तुझे कौन सा रूम चाहिए मेरी अंदर की आत्मा कह रही है मैं चार चार लोंडो के बीच पसने वाला हूं चाल लंड़ के भी इस तेरा दिमाग हिल जाएगा कौन जाएगा अब अब मैं जाता हूँ कोई मेरे पीछे नहीं आएगा हलो कौन बोल रहा है लगता है कोई है इसके अंदर मैं नहीं जा रहा मैं इसी के अंदर जाऊँगा हलो आँ भाई लग जागले इतनी कुशी हो रही है कि आसो आ रहे और दिमाग खराब हो रहा है पता नहीं कौन सा कमरा मिलेगा मेरा सिक्सेंस कह रहा है मुझे यूंगी, जेहोग और शुगा इन दीनों के साथ सोने को मिलेगा हम तीन बंदर बंद कमरे के अंदर टेंशन हो रही है मुझे लग की जरुवत है ए जुआला मुखी माता शक्ती दे मेरी ये चुटिया वाली टोपिक ऐसे लग रही है भगवान कितने लोग थूसेंगे इस रूम में वो सब छोड़िये बता मैं कैसा लग रहा हूँ एकदम प्यारी गुड़िया जैसी मजाब मत कर शरह मारी है शुरुवात किसने कीती अब मैं जा रहा हूँ अब कभी नहीं मिलेंगे अपनी शकल मत दिखाना जेहाँ तू तो कभी मत दिखाना फिर नहीं मिलेंगे बाई अला कोई है मैं आगया ये योगी मेरे भाई मर्जा साले यहीं कमरे मिले था घुसने के लिए इतना छोटा कमरा बस कोई शकल ना दिखा है अपनी सोजाता हूँ मैं घर लग रहा है दिल धक धक कर रहा है दिल धक धक करने लगा मैं आगया आ नईस रूम में आए हाई स्वागत है नर्क में वाई पै लगा हुआ है यहाँ पे रात को सासबू की सीरियल देखने है मुझे मैं जल्दी जाता हूँ आठ बजगे भाबी जी छट पे है का एपिसोड में सो जाएगा इतना कन्फियूस तो मैं सीबी एसी बोड के इकजाम में भी नहीं हुआ कौन सा रूम लू मैं तीमा की बत्ती बुच गई है मेरी चलो यह वाला रूम ही ले लेता हूँ हलो बाई यो मैं आ गया ये तू धर्टी पे सोए जा कौन बचाए जल्दी आ जाओ गर्मी के मारे मेरा तो थोपड़ा ही लाल हो गया आ गया मैं आ गया मैं बॉल दे हमी दोनों है नहीं आ पे ये ये मेरे अकेले का नरम देश्टार मैं आज बहुत खुश हूँ तू यहाँ क्या कर रहा है हलाओ शॉप लगया मुझे देखके ओहो मैं भी तो हूँ बिस्टर के नीचे वेल्कम तो आज़त है पीटियस की मंडली में लाहे बाबा तादी जिमीन ने मेरे को धासू आइडिया दिया है कि चार लोग भी तर पे कैसे सोते हैं किसी को देखना है मैं बैडि के कोने में सो जाँगा ऐसे और मैं इसके पीछे ऐसे करके और मैं इन दोनों के बीच में ऐसे तुबक के सो जाँगा और मैं सोँगा जिन के पिछवारे के पीछे ऐसे रुको चिम्टा ला रहा हूँ पहले खाना ठूशना शुरू कर दिया कोई किसी के मुझसे खाना नीचीनेगा सब को बराबर मिलेगा दे दे चलती दे चलती दे मेरी प्लेट में दे भंडारा में चल रहा है जो आगे हो प्लेट उठा के मंगतो की तरह मम्मी लग रहा तू मम्मी हूँ मैं तेरी ज्यादा बोला तो प्लेट छिल लूँगा मम्मी बस यारा जुपचाब बैठे खा ले अ गरम है इकने दीखी क्यों बनाई है ये मेरे मुझसे तो धुवा निकल गया खुद बना लेकर अपना खाना इसमें इदना नमक क्यों डाला है तूने डाला इसमें नमक मैंने नहीं तूने डाला है मिरसे पहले आँखो में मिर्ची चली गई मैंने आखी जल रही है दाक्तर कर सो गया है थोड़ी आखो की मसाज कर लेता हूँ कैमरे को क्या गूर रहा है आखे भी मत का रहा है फ्लाट करना बंद कर मैंने कहा आख मारी किसी को मैं शरीफ करका लड़का हूँ ऐसे बदनाम मत करो मझे और मैं दो नमक शरीफ हूँ कैमरे को घूर घूर के आग लवा दूँगा जे बच रंग बली आखे मेरे आखों में जेमेन वाइ आर यू सो क्यूट शर्माना बंद कीजिए और बताएए आप इतने क्यूट क्यूँ हो बोलो मैं तो ऐसा ही हूँ अब ये पांचमाना बंद करे पांड नहीं गुटका खा रहा हूँ मैं लोगों को संदेश देना चाटा हूँ कि विमल इस दे बेस्ट अकेले अकेले विमल खा रहा है मुझे नी दिया सरंगेयो आमी अपनी आखों से फ्लट करना बंद कर चल निकल जहां कैमरा देखता है वाँ सरंगे सरंगे गनना बैठ जाता है कोई लड़की तो भादेती निया